नमस्कार, मैं विवेक Eternal Education पे आप सबका स्वागत करता हूँ। हम UP triple S C pet 2023 के लिए एक सीरीज़ शुरू कर रहे हैं। ये एक बूस्टर सीरीज़ होगी, इसको आप रिवीजन सीरीज़ भी समझ सकते हैं। इसमें हम पेट में पूछे जाने वाले सभी टॉपिक्स के, जीएस के जितने टॉपिक्स हैं, इन सब की एक वीडियो बना देंगे, जिससे कम समय में आपका रिवाइज हो जाए तुरंत और आपको सब कुछ समझ में आ जाए और एग्ज़ाम्स में मार्क्स बढ़ेंगे इससे। तो इसका पहला टॉपिक है गौतम बुद्ध के बारे में। बौद्ध धर्म में टॉपिक उसका है बौद्ध धर्म, उसमें गौतम बुद्ध के बारे में, उनकी जीवनी और उनकी शिक्षाओं के बारे में हमें पढ़ना है। तो चलिए शुरू करते हैं इसको। तो बौद्ध धर्म के बारे में हम पढ़ते हैं। बौद्ध धर्म में गौतम बुद्ध के बारे में हमको पढ़ा, हमें पढ़ना है। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ था। गौतम बुद्ध के सबसे पहले आते हैं जन्म। इनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व हुआ था और मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी। इनका जन्म लुम्बिनी के वन में हुआ था, जो कि कपिलवस्तु में पड़ता है, जो कि नेपाल में है। इनको बुद्ध, शाक्य, तथागत, लाइटाफेसिया इन नामों से भी जाना जाता है गौतम बुद्ध को। इनके पिता का नाम शुद्धोधन था, जो कि शाक्य कुल से संबंधित थे, और माता का नाम महामाया, वो कोलीय वंश से संबंधित थी। इनकी पत्नी का नाम यशोधरा था, उससे इनका पुत्र हुआ था जिसका नाम राहुल था। और इन्होंने शादी के बाद इनको पुत्र की प्राप्ति हुई। उसके बाद इनके सामने कुछ ऐसी घटनाएं घटी जिनको देखने के बाद इनके मन का परिवर्तन हो गया और इन्होंने सन्यासी बनने के लिए सोचा। और जब ये घर से निकले तो गृह त्याग जब इन्होंने किया तो उसको महान निष्क्रमण के नाम से जानते हैं। उस समय इनकी आयु उनतीस वर्ष की थी और इन्होंने ये ज्ञान प्राप्ति के लिए ये बोधगया पहुँचे। बोधगया में इन्होंने पीपल वृक्ष के नीचे बैठ के ज्ञान प्राप्ति के लिए तपस्या की, तो इसको ज्ञान प्राप्ति को निर्वाण कहा जाता है। इसको याद रखिए, महाभिनिष्क्रमण हुआ, फिर निर्वाण हुआ, प्राप्त हुआ इनको निर्वाण, इनको पैंतीस वर्ष की आयु में प्राप्त हुआ, मतलब इनको छः वर्ष लगे। और ये बोधगया बिहार में था। उसके बाद इन्होंने अपना पहला उपदेश दिया सारनाथ में, वाराणसी में है जो कि, तो उसे हम धर्म चक्र परिवर्तन के नाम से जानते हैं। और इनकी मृत्यु को महापरिनिर्वाण कहा जाता है और वो कुशीनगर में है। कुशीनगर में इनकी मृत्यु हो गई थी। वहाँ पे अपने शिष्य के पास गए थे, अंतिम उपदेश भी सुभद को दिया था उसी समय।
अब इनके बुद्ध बौद्ध धर्म से जुड़े हुए त्रिपिट त्रिपिटक के बारे में पूछा जाता है, तो उसमें क्या है, सुत्त पिटक। सुत्त पिटक में क्या है, इनके उपदेशों का संकलन है पूरा। विनय पिटक, विनय पिटक में क्या है कि बौद्ध धर्म से संबंधित जितने भी नियम कानून है वो उसमें लिखे गए हैं। इसके बाद अभिधम्म पिटक आता है, इसमें बौद्ध गौतम बुद्ध के विचारों का संकलन है, इनके विचारों का संकलित किया गया है, उसे अभिधम्म पिटक कहते हैं। तो ये याद रखिएगा त्रिपिटक में सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक। उसके बाद बौद्ध धर्म से जुड़े हुए त्रिरत्न हैं, बुद्ध, धम्म, संघ। बुद्ध का मतलब ज्ञानी व्यक्ति, बुद्ध, धम्म धर्म से है, संघ प्रचार से है संबंधित। अब बौद्ध धर्म में प्रतीक हैं कुछ, गौतम बुद्ध के जन्म को कमल एवं सांड से दर्शाते हैं, गृह त्याग को घोड़े से दर्शाते हैं, और ज्ञान प्राप्ति को पीपल, क्योंकि इनको पीपल वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ था इसलिए पीपल से दर्शाते हैं उसे। और इनको निर्वाण प्राप्त जो हुआ था तो उसको दर्शाने के लिए हम पद चिन्ह होगा या तो स्तूप, दोनों का प्रयोग करते हैं। इनके गुरु का नाम अलार कलाम था, पहले अलार कलाम मिले थे इनको वैशाली में गुरु, उसके बाद फिर इनको रुद्रक रामपुत्र मिले राजगृह में। और बौद्ध शिक्षा का जो केंद्र है उस समय था वो विक्रमशिला विश्वविद्यालय। और विक्रमशिला विश्वविद्यालय को किसने बनवाया था? धर्मपाल ने। तो ये याद रखिएगा, ये इनके महत्वपूर्ण तथ्य है। आगे बढ़ते हैं। बौद्ध धर्म के चार आर सत्य के बारे में पूछा जाता है, तो ये दुख, दुख निरोध, दुख समुदाय और दुख निरोध मार्ग, ये चारों आप याद रखिए। इनका कभी-कभी वो पूछा जाता है, तो दुख, दुख सम, समुदाय, दुख निरोध, उसके बाद दुख निरोध मार्ग आता है। सीक्वेंस सही ये है, ये इधर है, ये इधर है। उसके बाद अष्टांगिक मार्ग के बारे में पूछा जाता है, पूछा इसके बारे में ज़्यादा नहीं पूछा था, इसमें से कुछ हैं जो आपको ज़रूरी नहीं है कि याद होना चाहिए, बस ये पता होना चाहिए कि अष्टांगिक मार्ग हाँ आठ थे। और पहली महिला बौद्ध भिक्षु प्रजापति गौतमी, जो कि इनकी सब वैसे सगी मौसी ही थी, तो इनकी माता जी की मृत्यु के बाद इनके पिता ने इनकी देख रेख के लिए शादी कर ली थी इनकी मौसी से, तो ये उनकी सौतेली माँ हो गई थी। और जब इन्होंने आन अपने प्रिय शिष्य आनंद, सबसे प्रिय शिष्य यहाँ आनंद दिया हुआ है, और इन्हीं के कहने पे ही महिलाओं को बौद्ध धर्म में शामिल किया था। शुरू में इन्होंने पांच शिष्य बनाए थे, उसमें से आनंद इनके सबसे प्रिय शिष्य थे। बौद्ध धर्म की सब चीज़ें लगभग पूरी तरीके से पाली में हैं, पाली भाषा में हैं। कहीं आपको पाली से छोटी मात्रा के साथ मिल जाए, कहीं बड़ी मात्रा के साथ लिखा रहेगा, इसको आप याद रखिएगा। पाली इस भाषा से संबंधित आता है तो पा, तो बौद्ध धर्म को आगे बढ़ाने के लिए बौद्ध संगीतियाँ हुई थी। पहली बौद्ध संगीति राजगृह में हुई थी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में, जो अजात शत्रु के शासनकाल में हुई थी और इसके अध्यक्ष जो थे सभा के महाकश्यप थे। दूसरी बौद्ध संगीति वैशाली में हुई थी तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में, उस समय के शासक कालाशोक थे और इसके अध्यक्ष सबाकामी थे। फिर तीसरी बौद्ध संगीति पाटलिपुत्र में 250 ईसा पूर्व अशोक के शासनकाल में, और उस समय अध्यक्ष मोगलीपुत्र तिस थे। इसको आप याद रखिएगा, कोई भी भूल जाइए, लेकिन ये तीसरा वाला ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ये ज़्यादा पूछा जाता है। चौथी बौद्ध संगीति कुंडलवन कश्मीर में हुई थी, वो कनिष्क के शासनकाल में हुई थी और वसुमित्र जी इसके अध्यक्ष थे, बहत्तर ईसा पूर्व में हुआ था और कनिष्क के ही शासनकाल में बौद्ध धर्म का सबसे ज़्यादा प्रचार प्रसार हुआ था, इस बात को भी याद रखिएगा। बुद्ध चरित के रचयिता कौन है? बुद्ध चरित किसने लिखा है? अश्वघोष ने। सर्वाधिक उपदेश इन्होंने कहाँ दिया था गौतम बुद्ध ने? तो श्रावस्ती में दिया था, जो कोसल देश, कोसल उस समय कोसल क्षेत्र था, उसमें आता था। अंतिम उपदेश इनका सुभद को दिया था, अपने शिष्य को, उन्हीं को देने गए थे। उसके बाद इन्होंने सूकर भोजन किया था, उसके बाद इनकी मृत्यु हो गई थी बीमार पड़ने के कारण। और मिलिंद पन्हो आता है, मिलिंद पन्हो में नागसेन के द्वारा रचित है। नागसेन और का मिलिंद पन्हो में ये अब की बार के यूपी पीसीएस में पूछा गया था इसके बारे में, यही क्वेश्चन आया था कि मिलिंद पन्हो किसके, किसका वर्णन है, तो ये नागसेन, उसमें नागसेन, नागार्जुन ऐसे करके ऑप्शंस थे, तो ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो बौद्ध धर्म से सारे महत्वपूर्ण संबंधित चीज़ें हो गई, इससे अब आपका रिवाइज हो गया। अब अगली वीडियो ऐसे एक एक टॉपिक करके आती रहेगी और आप सब रिवाइज करते रहिए, एग्जाम से पहले पूरी तरीके से प्रिपेयर हो जाएंगे। धन्यवाद।